हेलो गाइस वागत सभी का PC वाल YouTube चैनल पे और आज की वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं तुम्हारे बजट के हिसाब से 500 रुपे के अंदर बेस्ट गेमिंग माउस, 1000 रुपे के अंदर एक बेस्ट गेमिंग माउस और 1500 रुपे के बजट के अंदर बेस्ट गेमिंग माउस क्योंकि यार चोटा सा चैनल है कम सब्सक्राइब है तो सबके रिप्लाई मा कर दूँगा असानी से तो पहला है हमारा यहां पर माउस जो मैं यूज कर रहा हूं वो तुम इस स्क्रीन पर दिख रहा है ड्रेगन वार, एमिरा, एम्रा, एली, जी, एलेवन, ठीट, टीप, गेमिंग वाउस, डाक ब्लू, यह कई कलर वेरेंट में अवलेबल है जो तुम्हें स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ब्लैक हो गया, यह ब्लू और रेड का कॉम्बो, यह रेडर महरूम यह जो भी एक कलर है, अजीब सा, बेकार सा दिखने वाला, और एक यह रेडर ब्लू और और इन सभी को तुम कंट्रोल कर सकते हो, बीच में जो तुम्हें यह DPI लिखाव बेटन दिख रहा है, इससे, साइड में तुम्हें दो एक्ट्रा प्रोग्रामेबल कीज मिल जाती है, जो वैसे नॉर्मली तो बैक और फॉरवर्ड का काम करती है, अगर तुम माई खोलते हो या कोई अपना फोल्डर खोलते हो तो इसमें से बैक और फॉरवर्ड जाने के लिए तुम यूज कर सकते हैं, लेकिन गेमिंग के दोरान तुम में प्रोग्राम कर सकते हो किसी स्पेसिफिक फंक्शन के लिए, ठीक है, 1.2-meter की केबल है, ब्रेड और गोल बता रहा हुँ अगर तुम्हारे हात बड़ा हैयो अगर तुम्हारे माउस के तरफ चले जाओ, यह थोड़ा मैं पूरे हाथ को वरक लेता है, और मेरे लिए तो यह परफेक्ट था, तो मैंने यह लिया है, और अगर तुम इसका ब्लैक वर्जन लेते हैं, तो तुम्हें स्क्रीन पर दिख रहा है, 349 का है, और अलग वर्जन के अलग लग कीमा था, और LED लाइटिंग तुम्हें इसके अंदर नहीं मिलती है, सबसे पहल लगा है, प्रोस और कॉन्स की बात तो क्या है, 300 रुपे गा, तो माउस यह तीन सवड़े थीन सो गा, पर एक मुझे सबसे बेकाइस की बात यह लगी, जब भी तुम अपना शटडाउन करते हो, यह बंद करते हो, और दुबहारा से री स्टाट करते हो, तो माल लोग तु यह बंद करना शुरू कर दिया, लेकिन अगर तुमने स्लीप में डाल दिया, पीसी या हाईवरनेट में डाल दिया, उसके बाद जब उसे वेक करोगे, तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, यह सिर्फ शटडाउन के साथ वह है, और वह भी इसके, इसलिए कि 300 रुपे के माउ बेस्ट माउस कैसे मिल सकता है, और कौन सा माउस तुम्हारे ले बेस्ट है, 1000 रुपे के बजट के अंदर, तो 1000 रुपे के बजट के अंदर तुम्हारे लिए मैंने चूश कहा, Dragon War, ELE, G9, Thor, Blue Track and Blue Sensor Gaming माउस, अब यह जो तुम्हें स्क्रीन पर दिख रहा है, यह माउस यह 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 कि 3200 DPI तक तो यह भी है, इसकी भी DPI 3200 तक ही है, 800, 1600, 2400, 3200, जो पुराने वाले माउस में थी, इसके अंदर जो एक्ट्रा फीचर्स हैं वो यह है, कि तुम्हें एक यहाँ पे जो Red Dragon वाला यह logo है, यह ग्लो जाता है RGB से, यहाँ पे जो तुम्हें साइड में जो से, कॉम्हें दिख रहे हैं, यह गलो जे हैं, इसकी स्क्रोल यह रहे है और बीच में इसके सेंटर में पुर्स तुम्हें सीथीजकता है, यह पी धिय म।ंचे कर सकते हैं और यहां पे तुम्हें एक workflow मिलता है तो तो तुम्हें वो परिशानी तो नहीं आईगी और दूसरा इसकेंदर मेरे ख्याल से साथ स्टैटिक कलर से जिने तुम चेंज कर सकते हो क्योंकि यहां पर अगर 16.7 तो माउस मैट जो माउस की जो माउस पैड है या जो भी तुम कहो वह मिलेगा और माउस पैड के डाइमेंशन थीन तो साथ बाइट टूसरी एमम है मिलीमेटर तो उसे भी तुम कंसिडर कल लो और यह अच्छा कॉम्ब एक आर्ट तो फोटेन ने के अंदर यानि एट फोटे नाइन तो नहीं है फर एट पंट वन एट सेवन एक्सपी वगएरा जो भी है सबको सपोर्ट करता है ठीक है तो अब आते हैं मैं अपना पंदरसो वाला बजट है पंदरसो के बजट के अंदर जो तुम्हें मिलता है वह काफी लोग इसके बारे में पूस्ते रहते हैं वह इसके अंदर दूसरा जो अच्छा फीचर है वह है कि इसके अंदर 200 से लेके 6000 तक DPI है अब देखो जो हमने अपने पुराने दो माउस देखे उसके अंदर minimum DPI थी 800 और maximum थी 300 लेकिन ये वाला जो माउस है इसके अंदर minimum DPI 200 है और maximum 6000 इससे तो में फाइदा क्या होगा अगर तो minimum 200 DPI पे सट करते हो तो माउस को तुम टेबल पर रगड़ते रहो इसकोने से उसकोने तक वो बिल्कुल भूती स्क्रीन पर minimum movement शो करेगा मतलब तुम हाथ से तो माउस को पूरे टेबल पर रगड़ते हो लेकिन स्क्रीन पर बहुत थोड़ा हिल रहा है तो अगर तुम क जाओ DPI से क्या मतलब है मेरा उपर से इसका डिजाइन काफी ergonomic है और इसमें भी तुमें बीच में सेंटर में एक की मिल जाती है मतलब एक बटन मिल जाती है जिसे तुम इसकी DPI एजस्ट कर सकते हो और इसके अंदर तुमें मैं एक और बाद बता हूं इसके निए 16.8 million colors को set कर सकते हो और कहां कहां पर glow करेगा तुमें सामने जो पिक देख रहे हो यह जो इसके buttons के सामने पर जो एक क्लाएन से आ रही है और उपर पर जो Logitech का जो लोगो सा बना हुआ है वह इसका glow करेगा और काफी अच्छा design ऐसका और दो मीटर की केबल है पूरी दो मीटर की ल लगाने प्लग इन करने के लिए तो यह पूरा पहुंच जाएगा और इसके साथ यह तुम्हें यही फीचर्स मिल रहा है एक्ष्ट्रा कि तुम जो है अपने इसके अंदर इन बिल्ट मेमरी है तो तुम इसे अगर किसी एक गेम के लिए स्पेसिफिक सेटिंग कर देते हो अ तुमें उस सब की दिक्कत नहीं आने वाली है यह इसके साथ है और तुम इसके जो 16.8 million कलर जो है इनको सपोर्ट करता है उनको भी तुम उसी सॉफ्ट्यर के मदद से कंट्रोल कर सकते हो और इफेक्ट्स वगएर उसमें ला सकते हो आर जीव लाइटिंग में अपना इफे प्रोमेंस है एटेक्स फास्टर है यह नॉर्मल माउस से और मतलब जो नॉर्मल माउस होते है उनके मुकाबले यह आठ गुना ज्यादा फास्ट है और गेमिंग के लिए डिजाइंड है दोस्तों से 6000 तक कि तुमें इसमें बहुत बढ़ी या वह मिल रही है डीपे से अच्छा यह एक कॉम्बो तुमें मिलने वाला है लेकिन इसके सब्सक्राइब कर सकते हो अपने गेम और अपने जो भी तुम काम कर रहे है उसके हिसाब से मैक्रो फंक्शन उनके लिए सेट कर सकते हो और सब्सक्राइब कर दो अपने पीसी में तो तुम अगर किसी और फ्रेंड की घर में जा रहे हो माउस लेकर या फिर किसी और काम से माउस के लिए किसी और लैपटाप में प्लग इन करते हो वैस तो कुई जरुत पड़ेगी निया हर कोई परसनली उसके लिए लेगा इस इस जो फीचर है यह सेव करने वाले का इसका फराख यह बढ़ेगा कि शट डाउन वगरा जब तुम करते हो वगरा तो यह सेव रहेगा और तुम्हें बार बार वो नहीं करना पड़ेगा पर सबसे बहतरी जो इसका मुझे फाइदा लगा वो यही लगा कि इसके अंदर मतलब काफी वराइटी है 200 से लेके 6000 तक काफी अच्छी डीपे रेंज मिल रहे है दूसरा इसके अंदर आर्जबी एलेडी कलर सवगरा मिल रहे है उसके अलावा तो बाकि इसके अंदर कुछ ज़्यादा खास है नहीं क्योंकि वह अन्बोर्ड मेमरी वाला फीचर एक तरी मतलब अपनी माउस को मतलब बार बार निकाल के संदर सेव करके दूसरे के कमिटर पर लगा के वो करेगा तो अनबोर्ड मेमरी का फीचर गिनाने के लिए तो अच्छा है पर प्रैक्टिकल उतना इसका यूज नहीं है तो उमीद करता हूं तुम्हें ये वीडियो पसंद होगी पर तुम्हें तो ये उतना ही उतना ही काई मिलेगा जितने का है तो मैं तो तुम्हें को वीडियो पसंद आई होगी तो जवाज बाई बाई और टेक केर यार्ज